ईयर 1992 में भारत के तीन अलग अलग मिंट, बॉम्बे, कलकत्ता और Hydrabad Mint से एक रुपए का एक सिक्का ढाला गया था, जिसका मेटल था कॉपर निकल और जिसके बारे में चर्चाएँ काफ़ी कम है। लेकिन यही सिक्का चुपके से जिसका कीमत धीरे धीरे ऊपर जा रहा है। आज के इस वीडियो में इसी सिक्के के बारे में पूरे डिटेल में हम जानेंगे, मिंट जानेंगे, मिंट पहचानेंगे, कौन सा मिंट Rare है, कौन सा स्केर्स है, कौन सा आपको कलेक्ट करना चाहिए और फ्यूचर के लिए अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं इस सिक्के में तो कौन सा सही रहेगा। उससे पहले ये जो साइड स्क्रीन में वीडियो का लिंक आप देख रहे हैं, इस वीडियो का जो नोटिफिकेशन है, जितने मेरे सब्सक्राइबर्स है सिर्फ 10% सब्सक्राइबर तक पहुंचा है इस वीडियो का लिंक। तो जिनके पास अभी भी इस वीडियो का लिंक नहीं गया है, आज के इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में इस वीडियो का ब्लू कलर में लिंक मैं पिन कर दूंगा, आप बस उस लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं, कहीं पर सर्च करने की, ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। और एक बार अगर आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए तो फिर एक बार आप देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। मैं हूं दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना सबसे पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल numispage. एक रुपये के इस सिक्के का थीम है quit India movement, golden jubilee 1942 से 1992। सिक्के के रिवर्स साइड को अगर मैं थोड़ा सा जूम करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। हालांकि सिक्के का जो कंडीशन है उतना अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी आप देखिए quit India movement और ये जो सेंटर है, सेंटर में quit India movement का जो भारत छोड़ो आंदोलन का जो पोर्ट्रेट है एक यहाँ पर आप देख सकते हैं, और हिंदी में है भारत छोड़ो आंदोलन, स्वर्ण जयंती, गोल्डन जुबली हिंदी और इंग्लिश में। पोर्ट्रेट के नीचे आप देख सकते हैं ये जो थीम है, थीम के नीचे देखिए 1942 से 1992 जो 50 इयर्स होता है। और यहाँ पर देखिए इस सिक्के का मिंट मार्क, जैसे कि मैंने आपको कहा बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद, तो ये जो सिक्का मेरे हाथ में है ये मुझे सर्कुलेशन से मिला था बहुत पहले। देखिए यहाँ पर Bombay Mint का डायमंड मार्क, मिंट मार्क आप देख सकते हैं। अगर ये सिक्का Hydrabad Mint का होता तो यहाँ पर एक स्टार मिंट मार्क होता, और अगर Calcutta Mint का होता, Calcutta Mint का जो सिक्का, एक सिक्का मेरे पास है, मेरे कलेक्शन में है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर Calcutta Mint, देखिए कंडीशन अच्छा नहीं है उतना, लेकिन देखिए यहाँ पर Calcutta Mint कोई भी मिंट मार्क यहाँ पर नहीं है। और इस सिक्के में एक और ख़ास बात मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ज़्यादातर जो कॉमेमोरेटिव सिक्का होता है ऐसे डिज़ाइन नहीं होता है। देखिए डॉटेड सर्कल यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये रिवर्स साइड में है, ये एक अलग डिज़ाइन है। और यहाँ पर है देखिए ओवर साइड में भी पूरे राउंड में dotted circle. Over side, over side का जो जो डिज़ाइन है या फिर जो थीम है आप देख सकते हैं, अशोका लाइन कैपिटल सत्यमेव जयते हिंदी में रूप और डिनोमिनेशन वन, भारत रुपया हिंदी में और इंडिया rupee इंग्लिश में। उस समय के सिक्के में ये rupee सिंबल जो आज की डेट के आज के आज की डेट के सिक्के में जो आता है rupee सिंबल, उस समय वो नहीं आता है। इस सिक्के का जो एज है, आप ध्यान दीजिए, इस सिक्के के एज देखिए, रीडेड एज या फिर रीडेड एज तो ये नहीं है, इसे मिलेड एज कहा जाता है। और ऐसा ही आपको प्लेन एज भी देखने को मिल सकता है, तो फिर वो एक वैरायटी है। जैसे कि मैंने आपको कहा तीन अलग अलग मिंट, आइए आप कॉइन बुक से देखते हैं कौन सा मिंट Rare है, कौन सा मिंट स्कैर्स है, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कौन सा मिंट आपको कलेक्ट करना चाहिए और इन्वेस्ट के लिए कौन सा मिंट सबसे अच्छा है। आइए देखते हैं कॉइन बुक से। तो कॉइन बुक में आप देख सकते हैं इस एक रुपए के सिक्के का रिवर्स साइड और ओवर साइड का फोटो दिया गया है। Quit India movement golden jubilee, जैसे कि मैंने आपको कहा पहले ही। मेटल देखिए, कॉपर निकेल, वेट है सिक्स ग्राम, छः ग्राम, साइज या फिर डायमीटर है ट्वेंटी सिक्स एम एम या फिर छब्बीस एम एम। बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद आपको मैंने कहा। रेयरिटी सबसे पहले चेक करते हैं। देखिए रेयरिटी के स्केल में Bombay Mint इस कॉमन कैटेगरी में आता है, Calcutta Mint Rare कैटेगरी में आता है, Calcutta Mint ही Rare कैटेगरी में आता है और मेरे कलेक्शन में जो है उसका ही कंडीशन खराब है। अब देखिए Hyderabad मिंट स्कैस कैटेगरी में आता है। प्राइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेकिन ये पुराना कॉइन बुक का प्राइस है, आज जो ग्राउंड प्राइस है वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए यूएनसी फिफ्टी रुपीज़, आप यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो फिर समय थोड़ा सा बच जाएगा, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। यूएनसी देखिए Bombay mint fifty rupees, Calcutta hundred rupees, पुराने कॉइन बुक से बुक के हिसाब से। Hyderabad mint seventy five rupees. बाकी जो स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए आपको मालूम हो जाएगा। आइए अब मैं आपको बताता हूँ आज की डेट में इस सिक्के का ग्राउंड प्राइस क्या है। UNC, extra fine, very fine और फाइन कंडीशन में तीनों ही मिंट में आपको बताऊंगा। उसके बाद में बताऊंगा कैसे और कहां पर आप सेल कर सकते हैं। हालांकि हर वीडियो में मैं कहता हूं, लेकिन जो नए व्यूअर्स हैं उनके लिए ये ज़रूरी है। एक रुपये का ये सिक्का अगर आपके पास Bombay Mint है यूएनसी कंडीशन में तो आज की डेट में आपको मिल सकता है हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। अगर एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में है तो पचास रुपये के आसपास, अगर वेरी फाइन कंडीशन में है तो बीस रुपये के आसपास, और अगर फाइन कंडीशन में है तो दस से बारह रुपये के आसपास। Bombay Mint हो गया। आप Calcutta Mint, Calcutta Mint अगर आपके पास एक रुपये quit India movement वाला सिक्का है यूएनसी कंडीशन में, आज की डेट में प्राइस है लगभग चार सौ से पाँच सौ रुपये। दोस्तों आपने सही सुना, बुक में आपने देखा सौ रुपये, लेकिन ग्राउंड प्राइस आज की डेट में Calcutta Mint यूएनसी कंडीशन में 400 से 500 रुपीज़ के बीच में। एक्स्ट्रा फाइन या फिर एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन में 200 से 250 रुपये के आसपास।
वेरी फाइन कंडीशन में सौ रुपये के आसपास और फाइन कंडीशन में लगभग आपको पचास रुपये, फोर्टी रुपीज़ से फिफ्टी रुपीज़ के आसपास। दोस्तों पचास रुपये के आसपास आपको फाइन कंडीशन में Calcutta Mint मिल सकता है। अब बात करते हैं Hyderabad मिंट। Hyderabad मिंट अगर आपके पास यूएनसी कंडीशन में है तो आज की डेट में आपको मिल सकता है लगभग 200 से 250 रुपये के आसपास। बुक में आपने देखा स्कैच कैटेगरी में है Hyderabad मिंट और यूएनसी कंडीशन में प्राइस है सेवेंटी फाइव रुपीज़, लेकिन ग्राउंड प्राइस है Hyderabad मिंट का यही एक रुपये के सिक्के का 200 से 250 रुपये यूएनसी कंडीशन में। एक्स्ट्रा फाइन या फिर एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन में सौ रुपये से मतलब एक सौ रुपये से एक सौ पच्चीस तीस रुपये के आसपास। वेरी फाइन कंडीशन में लगभग साठ से सत्तर रुपये के आसपास और फाइन कंडीशन में लगभग बीस से तीस रुपये के आसपास। अब दोस्तों सिक्का अगर आप सेल करना चाहते हैं कहां पर करेंगे? जो रेगुलर मेरे व्यूअर्स है वो जानते हैं, मैं कहता हूं फेसबुक एक बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है जहां पर आप सिक्के सेल कर सकते हैं। लेकिन कैसे, नए व्यूअर्स के लिए मैं बोल रहा हूं, फेसबुक में ग्रुप होता है सेल करने का, कोई भी चीज, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, कोई गैजेट हो गया, वैसे ही सिक्के सेल करने का ग्रुप होता है। दो टाइप के ग्रुप होता है, एक होता है पब्लिक ग्रुप, एक होता है प्राइवेट ग्रुप। पब्लिक ग्रुप मतलब सबके लिए ओपन है और प्राइवेट ग्रुप मतलब एक प्राइवेट मतलब जो अपना है, वो जिसे चाहे वो उन्हें सिलेक्ट करेंगे। लेकिन प्राइवेट हो या फिर पब्लिक ग्रुप हो, दोनों ग्रुप में एडमिन होता है। सेल करने के लिए आपको ऐसा ही कुछ ग्रुप ढूंढना पड़ेगा। बहुत सारे जो व्यूअर्स है वो कहते हैं ग्रुप का नाम बताइए। दोस्तों सिंपल एक बात समझिए, ग्रुप मेरा नहीं है, विदाउट जिनके ग्रुप है उनके परमिशन के बिना मैं ग्रुप का नाम नहीं बोल सकता। मैं दो चार ग्रुप से बात कर रहा हूं ताकि वो मुझे परमिशन दे, ग्रुप का नाम मैं बताऊं, लेकिन दोस्तों ये उनकी मर्जी है। अगर मुझे ऐसा किसी भी ग्रुप से परमिशन मिलता है जो जेन्युइन ग्रुप है, मैं ज़रूर किसी ना किसी वीडियो में बताऊंगा। फिर भी मैं तरीका आपको बता देता हूं। आप फेसबुक में जाइए, जैसे आप अपने दोस्तों के नाम फेसबुक में सर्च करते हैं वैसे ही लिखिए old coin selling ग्रुप। ये हो गया, बहुत सारे ग्रुप का लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको एक एक करके ग्रुप को देखना है, थोड़ा सा आपको अपना जो दिमाग है वो लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा सर्च और रिसर्च करना पड़ेगा। कैसा रिसर्च? जिस ग्रुप में आप देखेंगे किसी भी यूट्यूब का वीडियो चल रहा है, कोई किसी ने भी डाला होगा, उस ग्रुप को अवॉइड कीजिए। जिस ग्रुप को आपको ओपन करने के बाद आपको ये मिलेंगे कि हाँ ये ग्रुप एक फ्रेश ग्रुप है, आप उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। फ्रेश ग्रुप मतलब जिस ग्रुप में आप देखेंगे बहुत सारे रेयर और कीमती सिक्के लिस्ट हो रहे हैं, लोग प्राइस पूछ रहे हैं, उस सिक्के के ऊपर बिडिंग चल रहा है, ऐसे ग्रुप में आप ज्वाइन हो जाइए। ये एक तरीका हो गया। ज्वाइन होने के बाद उस ग्रुप में जो मेंबर्स है उन मेंबर्स को आप अपने प्रोफाइल से फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड कीजिए। कुछ फ्रेंड ज़रूर बनेगा आपका। फिर आपके पास जो कीमती सिक्का है उस कीमती सिक्के का फोटो खींचिए, आप अपने खुद के प्रोफाइल में आप पोस्ट कीजिए, ऐड कीजिए। उसके बाद जितने भी आपके फ्रेंड्स नए बने हैं उन्हें अगर आपका सिक्का पसंद आएगा तो वो ज़रूर खरीद लेंगे। ये सबसे सिंपल और आसान तरीका है। अगर कोई सिक्का खरीदने के बहाने से पैसे मांगते हैं, बिल्कुल मत दीजिए, कोई भी हो, चाहे वो किसी का भी नाम ले, मेरा नाम ले या फिर किसी और का नाम ले, मेरे चैनल का नाम ले, किसी और चैनल का नाम ले, यूट्यूब चैनल की बात मैं कर रहा हूं दोस्तों, किसी भी तरीके से आप ये गांठ बांध ले, किसी भी तरीके से सिक्के खरीदने के बहाने अगर कोई भी पैसा मांगता है, चाहे कितना भी हो, चाहे एक रुपया मांगे या फिर हज़ार रुपये मांगे, दो हज़ार, पाँच हज़ार को कितने भी पैसे मांगे दोस्तों, आपको कम लगे या ज़्यादा लगे, मत दीजिए दोस्तों। दुनिया में ऐसा कोई भी कंपनी नहीं है, ओल्ड कॉइन कंपनी के नाम पे दुनिया में कोई भी ऐसा कंपनी नहीं है। ऐसे फ्रॉड से दोस्तों बचिए, सिक्के का सही कीमत जानिए, उसके बाद जो तरीका मैंने बताया ऐसे आप सेल कर सकते हैं। एक बात आप ध्यान रखिए, अगर आपके पास कोई कॉमन सिक्का है वो दोस्तों नहीं बिकेंगे। कॉमन सिक्के सिंपल बात है दोस्तों, कॉमन सिक्के में लोग इन्वेस्ट क्यों करेंगे? कलेक्टर इसीलिए इन्वेस्ट करते हैं सिक्के में ताकि फ्यूचर में, भविष्य में उनको थोड़ा सा उनमें से प्रॉफिट मिले। माता वैष्णो देवी कॉइन एक ऐसा कॉइन है जिसे बहुत ज़्यादा मात्रा में भारत के चारों ही मीन से ढाला गया था, इसीलिए आज भी वो सिक्का आपको अगर आप बाज़ार में जाएंगे तो यूं ही आपको दो चार आज भी मिल जाएंगे। तो इसीलिए ये कॉमन सिक्के हैं, लोग इसमें, लोग जो कलेक्टर्स हैं वो ऐसे सिक्के खरीदना नहीं चाहते हैं, इन्वेस्ट करना नहीं चाहते हैं। अगर कोई रेयर सिक्का है, कीमती सिक्का है, कलेक्टर्स ज़रूर खरीदेंगे और आपका सिक्का बिकेंगे भी। अगर कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे मेल कीजिए इस मेल आईडी पर contact at the rate numispage dot in. तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर, तब तक के लिए जय हिंद।